Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि क्या 8 जुलाई 24 को नीट के regarding सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ सकता है उसी दिन, या फिर हियरिंग आगे भी हो सकती है। तो इस विषय पर चर्चा करेंगे। क्या 6 जुलाई से Counseling स्टार्ट हो सकती है? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। अभी हर एक स्टूडेंट व उनके पेरेंट्स के दिमाग में ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है कि क्या सिक्स ऑफ जुलाई 24 से Counseling स्टार्ट हो जाएगी। अगर 6 जुलाई से Counseling स्टार्ट हो जाती है तो सुप्रीम कोर्ट का 8 जुलाई को जो डिसीजन आएगा उस पर ये Counseling का क्या इफेक्ट रहेगा, क्या रीनीट हो सकता है या नहीं हो सकता, क्या हमें स्टडी फिर से स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो इन विषय पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले ये चर्चा कर लेते हैं कि 8 जुलाई को क्या डिसीजन आ सकता है नीट के regarding, क्या री नीट के regarding जो भी डिसीजन आएगा 8 जुलाई को आ सकता है क्या। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो मैटर है 8 जुलाई को 31 सीरियल नंबर पर लिस्टेड है, यानी कि इससे पहले 30 केसेस की हियरिंग होगी और उसके बाद में 31 सीरियल नंबर पर ये केस लिस्टेड है। इसके बाद में ये जो केस सुना जाएगा वो सीजेआई कोर्ट में सुना जाएगा और जिसमें थ्री बेंचेज, थ्री जज बेंचेज को लीड करेंगे सीजेआई यानी chief justice of India D Y Chandrachud. तो ये 8 जुलाई को, यानी कि कोर्ट का टाइमिंग है साढ़े दस बजे, लेकिन second हाफ में सुनने की पॉसिबिलिटी है इस केस की, क्योंकि इससे पहले 30 केस और लिस्टेड हैं। तो इसके जो कनेक्टेड सारे केसेज हैं नीट के regarding, उसमें नीट का पेपर लीक का मामला भी है, उसमें जो बाकी मैटर्स हैं कि Result में कुछ गड़बड़ियां पाई गई वो भी मैटर इसमें लगे हुए हैं। कुछ स्टूडेंट ने ऐसे केस भी दायर कर रखे हैं कि री नीट का अपोज भी कर रखा है, ऐसे केस भी हैं इसमें, एक दो केस हैं ऐसे। तो इस प्रकार से ये 24 केसेज लगे हुए हैं सारे के सारे, और इनकी सुनवाई 8 जुलाई 24 को होगी। अब हमारा क्वेश्चन ये है कि क्या 8 जुलाई को ही इसके बारे में डिसीजन आ सकता है? तो देखो, इसके बारे में मेरा मानना यह है कि 8 जुलाई को इसके बारे में डिसीजन आ सकता है, क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट के पास में सारी प्रोसीडिंग्स वगैरह आ चुकी हैं, एनटीए का रिप्लाई आ चुका होगा, government की तरफ से भी रिप्लाई आ चुका होगा, सीबीआई की तरफ से भी इस मैटर पर काफी जो रिपोर्ट्स हैं वो आ गई हो जाएंगी जब तक 8 जुलाई को, तो हो सकता है उस दिन भी डिसीजन मिल जाए। अगर उस दिन डिसीजन नहीं मिलता है, एक दो दिन बाद हियरिंग डेट दी जा सकती है या नेक्स्ट डे को ही हियरिंग डेट दी जा सकती है। तो इसके बारे में अगर ऐसा हो सकता है तो 8 जुलाई को डिसीजन आ भी सकता है। अगर नहीं भी आएगा तो 8 जुलाई को हमें एक ऐसा पता लग जाएगा कि री नीट होगा या नहीं होगा या केस किस तरफ में चल रहा है। तो 8 जुलाई को हमारे को इसके बारे में तकरीबन पता लग जाएगा कि आगे क्या होने वाला है।
अब बात करते हैं कि क्या सिक्स ऑफ जुलाई 24 से Counseling स्टार्ट हो जाएगी। तो देखो, Counseling स्टार्ट होने का प्रोसीजर ये होता है कि एनटीए सभी स्टूडेंट्स का Result MCC को देता है और सभी स्टेट अथॉरिटी को ये Result दिया जाता है एनटीए की तरफ से। तो अगर ये Result सिक्स ऑफ जुलाई 24 से पहले दे दिया जाता है एनटीए की तरफ से, तो हो सकता है 6 जुलाई को ये Counseling स्टार्ट हो जाए। लेकिन ये Counseling स्टार्ट हो करके एकदम से सब कुछ नहीं हो जाएगा, यानी कि 8 जुलाई से पहले अगर आएगा तो Counseling का शेड्यूल ही आएगा। अगर बाय the way schedule भी नहीं आता है तो हो सकता है Counseling 8 जुलाई के बाद शुरू हो। अब मैं आपको पिछले साल का इसका शेड्यूल बता देता हूं जिससे आपको समझ में आ जाएगा। तो MCC का जो शेड्यूल है वो दो दिन पहले आ जाता है। Counseling स्टार्ट होने से एक या दो दिन पहले ये शेड्यूल जारी हो जाता है। ये एनएमसी की तरफ से जारी हो जाता है या फिर एनएमसी इसको अपनी वेबसाइट पर पब्लिश कर देता है। तो इसका अगर हम माने तो ये registration की पिछली बार की देखें तो 20 जुलाई से registration स्टार्ट हुई थी और इसका दो दिन पहले ही नोटिफिकेशन आ गया था। तो अगर हम सिक्स्थ ऑफ जुलाई का देखें तो अभी मेरे को लग नहीं रहा है कि इतना सब कुछ जल्दी 6 जुलाई को ही हो जाएगा। MCC द्वारा पहले एक बार शेड्यूल जारी किया जाएगा, उसके एक दो दिन बाद में registration स्टार्ट होंगे। तो अगर 6 जुलाई को भी शेड्यूल जारी किया जाता है तो 8 जुलाई से या 10 जुलाई से ये registration स्टार्ट होंगे, तब तक 8 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग हो जाएगी। तो अगर फिर भी मान लो 6 जुलाई से ही शेड्यूल आ जाता है, 6 जुलाई से ही registration स्टार्ट हो जाते हैं, फिर भी इस प्रोसेस में टाइम लगता है। मतलब कहने का मतलब यह है कि 6 दिन तक इसके registration चलते हैं, 7 दिन तक भी इसके registration चल सकते हैं। इसके बाद में 2 दिन का समय Result प्रोसेस में लगता है, उसके बाद में Result आता है एक दिन बाद में। तो ये टोटल जो टाइम टेकन है ये पूरा 10 दिन का समय लिया जाता है registration के बाद में अलॉटमेंट तक, Result आने तक। और सुप्रीम कोर्ट को ये पावर है कि वो Result आने से पहले या Result आने के बाद में भी इस पर Counseling पर होल्ड लगा सकता है या री-नीट करवा सकता है, जो भी हो वो उस समय भी कर सकता है। इसलिए स्टूडेंट को इसमें डरने की कोई बात नहीं है कि 8 जुलाई को डिसीजन आएगा और 6 जुलाई को Counseling स्टार्ट हो जाएगी तो क्या होगा। Counseling स्टार्ट होने पर एकदम से ही ऐसा कुछ नहीं बदल जाता है और इसमें समय लगता है तकरीबन 10 दिन का, 10 दिन बाद में Result आएगा। तो मेरे को पॉसिबिलिटी लग नहीं रही है कि 6 जुलाई से ही Counseling स्टार्ट हो जाएगी। अभी एनटीए सभी स्टेट अथॉरिटी को और MCC को अपना डाटा भेजेगा पूरा का पूरा, उसके बाद में MCC अपने सॉफ्टवेयर में हर एक इंस्टीट्यूट से Seat Matrix वगैरह लेकर के वो seat अपडेट करेंगे, उसके बाद में शेड्यूल जारी होगा और इस प्रोसेस में थोड़ा सा समय लगता ही है। तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये जो Counseling स्टार्ट होगी वो एट्थ ऑफ जुलाई 24 के बाद में ही होने की पॉसिबिलिटी है।
अब हम आगे बात करते हैं कि अगर 6 जुलाई से, बाय the way 6 जुलाई से Counseling स्टार्ट भी हो जाती तो 8 जुलाई को डिसीजन आ जाएगा, तो उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। कोर्ट की तरफ से अगर Counseling स्टार्ट भी होगी तो उस पर स्टे भी लग सकता है, उसको रोक भी सकते हैं, वो कोर्ट के ऊपर डिपेंड है पूरा का पूरा। तो 6 तारीख को अगर Counseling स्टार्ट भी हो जाती है तो 8 तारीख के डिसीजन पर इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब बात करते हैं कि क्या री नीट हो सकती है, तो मैंने प्रीवियस वीडियो में भी आपको यही बताया है कि अभी देखो री नीट की कोई आ, ऐसा है नहीं, 50-50% चांसेज हैं कि 50% री नीट हो भी सकता है और 50% री नीट नहीं भी हो सकता है। स्टूडेंट अभी दो ग्रुप में बढ़ चुका है, काफी सारे स्टूडेंट ये चाहते हैं कि री नीट हो और काफी सारे स्टूडेंट ये भी चाहते हैं कि री नीट ना हो। ये तो स्वाभाविक ही है कि जो सिलेक्शन रेंज में स्टूडेंट नहीं चाहते हैं और जो सिलेक्शन रेंज में नहीं है वो स्टूडेंट री नीट चाहते हैं। तो अभी स्टूडेंट दो ग्रुप में बटे हुए हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट में भी एक दो केस ऐसे लग चुके हैं जो री नीट के अपोज कर रहे हैं, री नीट को अपोज कर रहे हैं, तो ऐसे स्टूडेंट की भी अभी सुप्रीम कोर्ट में ऐसी याचिका लगी हुई है। तो इसमें अभी पूरा का पूरा डिपेंड सुप्रीम कोर्ट पर, पर डिपेंड हो रहा है कि हो सकता है वो डिसीजन दे दें कि री नीट होना चाहिए और वो डिसीजन ये भी दे दें कि री नीट नहीं होना चाहिए। वो तो सुप्रीम कोर्ट की सूझबूझ के ऊपर ही है अभी। तो कोई भी आपको इस स्टेज में ये नहीं बोल सकता है कि री नीट कंफर्म होगा और कोई ये नहीं बोल सकता है कि री नीट नहीं होगा। ये 50-50 है, ये मैंने आपको फैक्ट बता दिया है सारा का सारा। अब बात करते हैं कि क्या हमें स्टडी कंटिन्यू करनी चाहिए। हाँ, मैं हर एक वीडियो में पहले भी बोलता आ रहा हूं कि आपको स्टडी कंटिन्यू रखनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है री नीट हो गया तो आप बहुत ही पीछे रह जाओगे, इसलिए आपको स्टडी कंटिन्यू रखनी चाहिए। आप ये मान के ही चलो कि री नीट हो सकता है, ये मान के ही आपको स्टडी करनी है। तो ये जानकारी थी री नीट के बारे में, Counseling के बारे में, जो मैंने आपको फैक्ट था वो आपको बता दिया है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।